जय हिंद, सलाम, नमस्ते। आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel kaisar chhattisgarhiya में। दोस्तों, ये देखिए जशपुर के पाटोदी फर्नीचर में घुस आया था एक बड़ा सा रेड स्नेक यानी धमना सांप। दोस्तों, जब भी आपके घरों में कोई सांप घुसता है, सिर्फ बात सांपों की नहीं, को किसी भी तरह का कोई भी वन्य जीव आपके घर में जब आ जाए तो आप इसकी सूचना वन विभाग को दें, क्योंकि सांप सहित किसी भी वन्य प्राणी को छेड़ना मारना अपराध की श्रेणी में आता है। और सांपों का हमारे पर्यावरण में, हमारे पृथ्वी पे उतना ही महत्व है जितना अन्य दूसरे जीवों का। इसलिए सांप को मारना कानूनन और हमारे पर्यावरण के दृष्टि से भी बिल्कुल गलत है। ये देखिए किस तरह से एक बड़ा धमना सांप घुसा हुआ था पाटोदी फर्नीचर के स्टोर रूम में, जिसकी सूचना हमें मिली थी श्रेयांश जैन जी से, जिसके बाद हम लोगों ने इसे जाके रेस्क्यू किया, जहां हम मौजूद थे पाटोदी फर्नीचर के ऑनर आनंद जैन जी, और इसे हमने रेस्क्यू करने के बाद सुरक्षित जंगल में छोड़ दिया है। ये देखिए किस तरह से और कितना बड़ा ये रेड स्नेक है। रेड स्नेक सामान्य तौर पे अलग-अलग रंगों में देखे जा सकते हैं, जैसे ये कालापन लिया हुआ है। कई रेड स्नेक बिल्कुल काला यानी ब्लैक दिखते हैं, किसी में पीलापन अधिक होता है, किसी कोई मटमेला होता है। इस तरह से अलग-अलग रंगों के वजह से कंफ्यूजन होता है और अधिकांश लोगों के द्वारा इस रेड स्नेक धमना बिन जहर के सांप को नाग सांप के तौर पे पहचाना जाता है। अक्सर लोग इसे ही नाग सांप कहते हैं।
रेस्क्यू करने के बाद हमारे द्वारा इस रेड स्नेक यानी धमना सांप को एक प्लास्टिक के बड़े थैली में डाला जा रहा है, जिसे आपको देख के थोड़ा अटपटा लग सकता है कि सांपों को किस तरह से इस तरह से किसी पॉलीथीन के बड़े थैली में डाला जाए, जाला, डाला जा रहा है। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि सांपों को इससे बिल्कुल भी समस्या नहीं है और अगर सांप बिन जहर के हैं तो सुरक्षा की दृष्टि से भी कोई समस्या यहाँ नहीं आती, क्योंकि हमारे द्वारा सांप को इस तरह की किसी थैली में, बैग में डालने के बाद जशपुर की एक खासियत ये है कि जशपुर से किसी और भी हम अगर चलना चाहें तो पाँच से सात मिनट में ही हमें जंगल मिल जाता है। तो इस तरह से सांप को ज़्यादा देर तक ऐसे किसी बैग में रहने रहने से छुटकारा मिल जाता है और जल्द ही हम जंगल में से छोड़ आते हैं। और आप सभी से निवेदन है कि अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया हमारे चैनल kaisar chhattisgarhiya को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।